अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूं शैला महमूद और आप मुझे देख रहे हैं Voice of South Asia के टी टाइम में। और मेरे इस टी टाइम में मैं आपकी मुलाकात करवाती हूं हमारी शोबिज़ इंडस्ट्री की ऐसी शख्सियात से कि जिन्होंने अपने काम की बदौलत पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में एक नाम बनाया होता है, अपनी एक पहचान बनाई होती है। तो जनाब, आज जिस शख्सियत से मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ उनके लिए ये कहना बिल्कुल बेजाना होगा कि उन्होंने एक अरसे तक पाकिस्तान फ़िल्म इंडस्ट्री पर राज किया है और उनके कहे हुए स्टाइल, उनके कहे हुए जुमले और उन्होंने जिस किस्म की अदाकारी की है उसकी बाज़गश्त जो है वो अब भी हमें सुनाई देती है कि एक अरसे बाद जो है वो अब भी लोग जो है वो उनको फॉलो करते हैं, उनके स्टाइल को फॉलो करते हैं। तो यहाँ जो है वो मैं एक डायलॉग दूंगी आपको और आप फ़ौरन पहचान जाएंगे कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। तो जनाब, उनका मशहूर ज़माना डायलॉग था जो कि अब फिर से दोबारा से उसकी बाज़गश्त हमें सुनाई दे रही है, ਨਵਾਂ ਆਇਆ ਸੋਹਣਿਆ। तो बिल्कुल जनाब, आप तो आप पहचान गए होंगे कि मेरे साथ मौजूद है मुस्तफ़ा कुरैशी साहब। सही कहा मुस्तफ़ा साहब मैंने? बिल्कुल जनाब, मेरे साथ इस वक्त बैठे हैं मुस्तफ़ा कुरैशी साहब। सर कैसे हैं आप?
जी, अल्लाह का करम है।
अब मैंने बहुत कोशिश की है आपका स्टाइल मारने की, ਨਵਾਂ ਆਇਆ ਸੋਹਣਿਆ, <laughs> क्या मैं इसमें पास हुई? <laughs>
अब तो पुराने हो गए।
नहीं नहीं, लेकिन सर देखें, आपका वो जो जुमला है वो अभी भी, जैसा मैंने कहा, अभी भी नया है।
अभी भी नया है।
वो तो हम नॉर्मल भी जब हम आ, किसी को कोई तंजिया कोई जुमला मारना होता है तो बीइंग एक वो होता है ना कि आप कोई जुगत मारनी है तो उसमें ये वाला जुमला लाजमी होता है।
हाँ। जी जी।
तो मुस्तफ़ा साहब मुझे ये बताएं कि माशाल्लाह आपने जो है वो 600 से ज़ायद फ़िल्मों में काम किया और डिफरेंट डिफरेंट जॉनरा की फ़िल्में आप करते रहे। आप बाय कास्ट हैं सिंधी, लेकिन पंजाबी इतनी अच्छी कैसे बोल लेते हैं?
हम्म, अच्छा सवाल है,
क्योंकि मुझे पता नहीं था कि आप सिंधी हैं, मुझे बहुत अर्सा पहले पता चला था कि आप सिंधी हैं। तो ये सवाल मेरा हमेशा रहा कि मैं आपसे ज़रूर पूछूंगी।
कई लोग आज भी समझते हैं कि मैं पंजाबी हूँ और कई लोग तो ये समझते हैं कि मैं पठान हूँ, पश्तो भी समझते हैं।
<laughs> सही।
और क्योंकि हमारी वही फिल्में पश्तो में डब होकर भी वहाँ के पी के में चलती रही हैं।
हम्म हम्म
तो पंजाबी का ये है कि मैं पहले, मेरी जो फिल्म इंडस्ट्री में एंट्री हुई थी, मेरी पहली फिल्म जो लाखों में एक थी, तो उसके बाद कोई ढाई तीन साल मैंने उर्दू फिल्में ही की।
हम्म सही।
और उर्दू फिल्मों के हवाले से मेरी अक्सर जोड़ी जो थी वो मोहम्मद अली के साथ बनी थी और बड़ी कामयाब फिल्में होती थी।
बिल्कुल। हम्म
उसमें मैंने निगेटिव भी किया, पॉजिटिव कैरेक्टर्स भी किए हैं, कई फिल्में थी।
हम्म
तो पंजाबी के लिए मुझे ऑफ़र होती थी, लेकिन मैं इनकार करता था कि मेरी चूँकि ज़बान नहीं है तो मैं उनसे कहता था कि यार अपनी फ़िल्म को क्यों ख़राब करवा रहे हैं।
हम्म। हाँ, लैंग्वेज नहीं है, मदर टंग नहीं है। <laughs> सही।
तो लेकिन बहरहाल फिर एक डायरेक्टर थे अल्ताफ़ हुसैन साहब, वो मैं शूटिंग कर रहा था उर्दू फिल्म की, तो वहाँ सेट पर आ गए कि जी नहीं आप जैसे भी बोलें बोले, मेरी ज़िम्मेदारी, जितने पैसे लें आपको हम देंगे और आप करें।
हम्म। सही। क्या बात है।
उनको भी मैंने अभी यानी कमिट नहीं किया।
ओके नहीं किया था। हम्म।
लेकिन उसी फिल्म में मुनव्वर सईद भी काम कर रहा था, पंजाबी फिल्म थी।
हम्म। हम्म।
तो मुनव्वर सईद से मेरी दोस्ती थी, हमने उर्दू फिल्मों में भी साथ काम किया। तो मुनव्वर सईद ने कहा कि यार मैं तो शुस्ता उर्दू बोलने वाला वालों में से हूँ।
हाँ बिल्कुल, वो हैं।
उनका ख़ानदान जो है इंडिया से बड़े लोग हैं, यहाँ रईस यहाँ रईस अमरोहवी उनके मामू थे के कुछ थे।
बहुत वो लखनवी वाला जो उनका एक, हाँ ऐसा ही है। हम्म।
तो जब मैं पंजाबी फिल्म कर सकता हूँ, बोल सकता हूँ, तो आप तो आपकी तो ज़बान सिंधी है, तो सिंधी और पंजाबी करीब करीब है।
तो आप क्यों नहीं कर सकते?
और वैसे भी कहा जाता है कि Sindhi, Punjabi, Saraiki, Multani, these are all sister languages.
hmm. हम्म हम्म। कहीं ना कहीं कोई ना कोई जुमले, अ, कोई ना कोई लफ्ज़ एक जैसे होते हैं तकरीबन।
तो हाँ मिलते हैं। तो फिर मैंने फिर हाँ कर दी।
अच्छा सर, जिस वक्त आपने उनको ओके कर दिया तो इनसाइड आपके कोई ऐसा था सवाल कि यार पता नहीं मैं पंजाबी अच्छी बोल सकूंगा या नहीं बोल सकूंगा?
जी हाँ बिल्कुल था।
हम्म।
तो जब सेट पे मैं उसमें पहली बार आया उस पंजाबी फिल्म के सेट पर, तो मैंने सीन मेरे सामने आया तो जो लफ्ज़ मेरी समझ में नहीं आते थे मैं वो अल्ताफ़ हुसैन डायरेक्टर थे तो उनके असिस्टेंट थे दाऊद भट्ट साहब मरहूम, उनका भी अभी इंतकाल हो गया, उनसे मैं पूछता था कि इसका क्या मतलब है।
हम्म। पूछते थे फिर आप? हम्म।
फिर क्या है कि वो उस फिल्म का नाम था चार खून दे प्यासे, तो उन चार जो खून दे प्यासे थे उनमें बड़ा प्यासा मैं था, यानी उनका आ, लीडर लीडर मैं था।
हम्म। <laughs> स- स- सबसे ज्यादा जो वो था, वाइल्ड था। सही सही।
फिर वो क्या है कि उसमें जो मेरा गेटअप था ना, एक वहशी इंसान था, अरे दाढ़ी और बड़े बाल और ये वो, तो उसमें मैंने एक स्टाइल बनाया था लाफ्टर का, एक अजीब लाफ्टर, अजीब व गरीब लाफ्टर लाफ्टर का मैंने किया था।
हम्म, दरिंदा टाइप का, वैसे ड्रैकुला टाइप का, खून का प्यासा। हम्म हम्म। क्या कहा?
तो जो मैं डायलॉग बोलता था तो अगला लफ्ज़ पिक नहीं हो रहा था, समझ नहीं आ रहा था, तो उस पॉज में मैं लाफ्टर से कवर करता था।
हम्म हम्म। वाह, ये होती है तकनीकी महारत।
तो कवर उस उसमें चंद लम्हे, एक लम्हे में ही वो कवर करता था, तो फिर अगला लफ्ज़ पिक कर लेता था।
<laughs> सही सही। और वो आपका एक सिंबल भी बन गया, एक स्टाइल बन गया आपका उसमें।
वो एक स्टाइल बन गया, एक अजीब स्टाइल बन गया।
लेकिन सर वो हिट हो गया स्टाइल, वो एक हा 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 ऐसा ही वाला जो आपका कहका होता था उस फिल्म में।
और और हाँ, तो इसी तरह वो बड़ी हिट हुई फिल्म।
फिर जब हिट हुई तो फिर ज़ाहिर है एक फिल्म हिट होती है तो फिर लाइन लग जाती है।
हम्म। फिर तो आपको पंजाबी स्क्रिप्ट बहुत आ रहे होंगे।
फिर पंजाबी फिल्में शुरू हो गई थी, एक दो तीन।
सही। और फिर सर वो एटीज़ के दौर में जैसे हम अभी बात ही कर रहे थे कि वो फिर दौर ही मेरे ख्याल में पंजाबी फ़िल्मों का ही रहा था उस वक्त।
फिर तो 90 के 95 परसेंट पंजाबी ही फिल्में बनी।
हम्म।
और बिलखुसूस सुल्तान राही और मुस्तफ़ा कुरैशी की एक जोड़ी चौबीस पच्चीस साल चली, कामयाब जोड़ी चली।
उर्दू कम ही आती थी उन दिनों में। हम्म कामयाब जोड़ी।
आ, बहुत फिल्म इंडस्ट्री यानी कोई डेढ़ सौ दो सौ फिल्में साल में बनती थी।
बिल्कुल सर, उस वक्त।
करोड़ा रुपए इतना बिजनेस करती थी कि करोड़ा रुपए हम रेवेन्यू की सूरत में हुकूमत के ख़जाने को देते थे।
वाह।
अपनी जेब से लाखों रुपए हमने इनकम टैक्स दिया।
और सर उस वक्त तो डिजिटल वाला दौर भी नहीं था, ये मार्केटिंग वाला कोई हिसाब ही नहीं था।
नहीं नहीं कुछ नहीं था, ये टेक्नोलॉजी आज जो है वो थी ही नहीं, और हज़ारों लोगों का रोज़गार मुंसलिक था जो स्टूडियो में थे, मुख्तलिफ़ शोबों में थे।
हम्म
बत्तीस शोबे होते हैं एक फ़िल्म के।
हम्म हम्म
और उसके अलावा फिर सिनेमा में जब लगती है तो सिनेमा में जितने लोगों का छाबड़ी वाला, टैक्सी वाला, तांगे वाला, उनके सारे रोज़ रोज़गार होता था।
बिल्कुल। कोई पॉपकॉर्न वाला, कोई खाने पीने के लवाज़मा।
तो ये सिलसिला था
वो गोल्डन एरा कह सकते हैं हम लॉलीवुड का वो।
वो बिल्कुल। अब उसमें ये है कि अच्छी फिल्में भी बनी, बुरी भी बनी, लेकिन बुरी फिल्में भी यानी बी क्लास फिल्में भी जो होती थी वो भी पैसे दे जाती थी।
हम्म। लोग देखने जाते थे ना कि वो एक एक कल्चर था ना उस वक्त हमारा।
हाँ, नुकसान प्रोड्यू प्रोड्यूसर को नुकसान नहीं होता था।
हम्म हम्म। क्या प्रोड्यूसर्स आपके पास आपका नेगेटिव रोल लेकर ही आते थे कि उस वक्त जो है ना हर कोई भी फिल्म होती थी उसमें नेगेटिव में विलन है तो वो जो है वो मुस्तफ़ा कुरैशी है। तो सर ये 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 किस तरह से ट्रेंड चला उस वक्त?
शुरू में क्योंकि मेरा जो उर्दू फिल्म में जो मेरा रोल था, पहली फिल्म थी लाखों में एक, तो उसमें मेरा रोल एक अगर लाखों में एक देखी हो तो हिंदू कैरेक्टर था जो कि बॉर्डर के उस तरफ रहता है, और Shamim Ara हीरोइन थी।
हम्म।
तो वो एक कहानी बनाने अगर मैं बताऊं, क्योंकि आज की जनरेशन ने शायद वो फिल्म देखी नहीं है, क्लासिक्स में उस फिल्म का शुमार होता है।
हम्म हम्म।
वो ऐसा होता है कि जब पार्टीशन होती है तो यहाँ से जो हिंदू हैं वो इंडिया चले जाते हैं, तो Shamim Ara जो हिंदू है वो भी, तो वो यहीं रह जाती है, क्योंकि तालिश साहब का कैरेक्टर था जो मुसलमान है, उसने Shamim Ara को अपनी बच्ची के तौर पर पाला था।
सही।
तो Shamim Ara का बाप उसी के हवाले कर जाता है कि ठीक है मैं फिर आऊँगा, ले जाऊँगा बेटी को। तो कोई सोलह साल गुजर जाते हैं, Shamim Ara मुसलमान के घर में, तालिश साहब के घर में जवान होती है। उसका फिर लव जो है वो मुसलमान लड़के से हो जाता है, एजाज़ दुरानी साहब ने रोल किया था।
हम्म। ठीक है।
अब सोलह साल के बाद बाप इंडिया से आता है बेटी को लेने के लिए, तो बड़ी बड़ा अजीब सीन था और जिसको वो चाहती थी उसको भी छोड़ना पड़ता था।
हम्म। सही।
और जो तालिश साहब जिसने पाला था, जिसके घर में पली थी, उसके भी आंखों में आंसू थे। तो बहरहाल लेकिन जाना पड़ा बाप के साथ। तो जब बॉर्डर के उस तरफ वो गई है और जिस गांव में, इंडिया का गांव, तो वहाँ के लोगों ने उसका सोशल बाइकआउट किया।
हम्म हम्म।
सोशल बाइकआउट इसलिए किया कि ये मुसलमान के घर में जवान हुई है तो दागदार होकर आई होगी, हत्ता कि उसको मंदिर में पूजा करने की भी इजाज़त नहीं थी।
वो क्या मुस्लिम घर से आ रही है। हम्म। हम्म हम्म। सही।
ऐसे में एक कैरेक्टर निकलता है, फॉरेस्ट ऑफिसर है, नौजवान है, खूबसूरत है, घोड़े पे है, ये Shamim Ara वहाँ जंगल में लकड़ियाँ काट रही है, उसको देखता है तो उसको अच्छी लगती है और तो फिर वो उसके बाप को, वो कोई ज़बरदस्ती नहीं करता, वो बाप को शादी का पैगाम भेजता है।
हम्म हम्म। सही।
वो कैरेक्टर मेरा था,
सही। और आप उसमें एक हिंदू कैरेक्टर के तौर पर थे।
हिंदू कैरेक्टर था, मधुसूदन उसका नाम था।
सही।
तो ऐसे हालात में तो गोया मैं उसके लिए फरिश्ता हो गया ना।
हम्म हम्म।
तो बाप तो बड़ा खुश होता है, लेकिन जो Shamim Ara है वो इनकार करती है, ज़ाहिर है उसकी मोहब्बत पाकिस्तान में एजाज़ दुरानी साहब के साथ थी, लेकिन बाप पगड़ी उसके कदमों में रख देता है कि मेरी इज्जत का ये ये तो वो उस मजबूरन हाँ करती है, तो शादी हो जाती है।
हाँ, क्योंकि उसकी मोहब्बत तो वहाँ थी, पाकिस्तान में थी, ठीक है। इमोशनल ब्लैकमेल जो हम करते हैं अक्सर फिल्मों में।
शादी होती है तो जब मैं उजले उरूसी में जाता हूँ, Shamim Ara घूंघट लिए हुए दुल्हन बनी बैठी है, मैं उसका घूंघट उठाता हूँ, कोई डायलॉग बोलता हूँ, तो जवाब में वो कहती है कि मेरे तन के मालिक तो आप हैं, मन का मालिक मेरा कोई और है।
ओहो।
अब जब मेरी बीवी है, अब जब ये कह रही है तो ज़ाहिर है मुझे गुस्सा आता है, वो ड्रामा होता है।
सही।
फिर मैं उसको चांटे थप्पड़े मारता हूँ, एक दो तीन।
सही सही।
वो शॉट ऐसा लिया था, रज़ा मीर साहब उसके डायरेक्टर थे, कामरान मिर्ज़ा उनके ऐसे।
हम्म हम्म। उस वक्त तो साउंड इफेक्ट भी वैसे वाले होते थे ना, बड़े जबरदस्त किस्म के।
तो उन्होंने जनाब Shamim Ara का फ्रंट था, फेस आगे, ओवर दी शोल्डर, मैं वहाँ कैमरा था, तो मैं एक दो तीन, अब मुझे पता नहीं था कि ये थप्पड़ मारने का भी एक तरीक़ा होता है।
हाँ, अब आप थप्पड़ रसीद कर रहे हैं।
मैं स्टूडेंट था, नौजवान था और एक्सरसाइज भी किया करता था, बॉडी बिल्डिंग किया करता था।
हम्म। सही।
मैं पूरी ताकत से लगा, हालांकि मेरा फेस नहीं था, लेकिन ए,
<laughs> शम, Shamim Ara साहब का तो मुंह लाल हो गया होगा।
तो एक उल्टा जो हाथ था ना, वो टच करता हुआ गुजरा, तो नाखून में टच, तो अब वो टॉप की हीरोइन थी उस दौर में, और उसको यहाँ उसको निशान पड़ गया।
ओके। ओ, उनका तो स्क्रैच पड़ गया होगा। ओए होए।
मैं घबरा गया, मैं रोने लगा।
<laughs>
और लेकिन देखिए उस दौर की जो हीरोइनें थीं, जो आर्टिस्ट थीं, वो कितनी उनका क्या किरदार था।
ग्रेस एक थी उस दौर में।
उसने कहा जी कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप दोबारा ट्राई करें।
ओह!
उसने ये नहीं कहा कि ओ जी कहाँ से कौन नए नए लोग ये हाँ नहीं, उसने कहा कोई बात नहीं, आप दोबारा ट्राई।
और मेरा फेस ख़राब कर दिया और
बल्कि उसकी नानी बाहर बैठी थी, जब उसको पता चला तो वो कहने लगी कि पता नहीं रज़ा भाई सिंध से कौन वडेरा लेकर आए हैं <laughs> ये वो, यानी ये भी था।
सही।
बहरहाल नेगेटिव वहाँ से शुरू हुआ। फिर उसके बाद दूसरी, मैं तो शूटिंग करके आ जाता था अपना कॉलेज में, तो फिर फ़ोन आ गया एस सुलेमान साहब का, अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करे।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
उनकी फ़िल्म थी एक पिया मिलन की आस, मोहम्मद अली, ज़ेबा ज़मर्रुद वगैरह ये थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
फिर उसके लिए गया। फिर मैं इस तरह कोई दो ढाई साल मैंने यूँ गुजारे कि
क्या आप स्टडी भी कर रहे हैं और काम भी कर रहे हैं साथ?
कि हाँ मेरी तालीम भी जारी थी, फिर रेडियो हैदराबाद में भी मैं था, तो हाँ फिर शूटिंग करके मैं वापस आ जाता था।
ओके और फ़िल्म इंडस्ट्री का भी काम चल रहा था। बिल्कुल, बिल्कुल जनाब मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं और हम बड़ी खट्टी-मीठी यादें उनकी जो करियर की रही हैं वो भी हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। यहाँ वक़्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का, मज़ीद भी हम इनसे बात करते रहेंगे। तब तक के लिए जो है वो हमें इजाज़त दीजिए, ब्रेक से आते हैं वापस और फिर दोबारा यहीं से कंटिन्यू करते हैं। देखते रहिए voice of South Asia. Welcome back जनाब, आप देख रहे हैं Voice of South Asia का टी टाइम। मैं हूं आपकी मेज़बान शहला महमूद और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के मायानाज विलन <laughs> मुस्तफ़ा कुरैशी साहब। सर, मायानाज विलन मैंने इसलिए कहा कि जैसा कि हमने पहले भी कहा था कि एक फिर लाइन लग गई आपके पास विलन्स के कैरेक्टर्स की, तो जब आप ये वो कर रहे थे कैरेक्टर्स एक के बाद एक, एक के बाद एक, तो आपके फैमिली में से, आपके दोस्त अहबाब में से अ, किसी ने कभी कहा नहीं कि यार तुम हीरो की जगह विलन में क्यों हिट हो रहे हो? एक होता ना कि नेगेटिव कैरेक्टर है।
देखिए जब एक किसी भी आर्टिस्ट का ना कैरेक्टर जब जिस किरदार में हिट होता है तो फिर लाइन लग जाती है उसी कैरेक्टर में।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो पहले तो मैंने इवन जो उर्दू फिल्मों में मेरी जोड़ी मोहम्मद अली के साथ ही तो उसमें विलेन होता था, लेकिन फिर बाज़ ऐसी फिल्में भी हैं जिसमें मैं विलेन नहीं हूँ, पॉजिटिव कैरेक्टर है, ऐसा भी हुआ।
हम्म। हाँ, पॉजिटिव कैरेक्टर्स में भी है, बिल्कुल है।
फिर जब पंजाबी फिल्में शुरू हुई तो उसमें भी शुरू में तो मैं सुल्तान राही के सामने विलेन निगेटिव किए थे मैंने, विलेन था, लेकिन बाद में मेरे पॉजिटिव हो गए थे, बल्कि हीरो के रोल भी मैंने किए और निगेटिव टू पॉजिटिव मेरे कैरेक्टर्स होते थे।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और पहले मैं निगेटिव तो होता था, फिर एंड में पॉजिटिव होकर तो राही के आगे आकर उस पर कुर्बान हो जाता था, तो क्लैप मुझे हो जाती थी।
हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल, दांत समेट के आप चले गए।
तो राही तो राही साहब कलपते थे कि यार सारा कुछ तो ये <laughs> मुस्तफ़ा ले जाता है वगैरह। तो फिर काफ़ी मैंने पॉजिटिव कैरेक्टर्स बाद में किए थे विलेन।
हम्म। अच्छा सर आप
वरना जब विलेन था तो जैसे शुरू में, शुरू की फ़िल्मों में मुझे याद आता है एक फ़िल्म थी मेरी अंदलीब, बड़ी खूबसूरत फ़िल्म थी अंदलीब, शबनम मैं, तालिश, वहीद मुराद, ये लोग थे।
हम्म। हम्म
तो उसका लाहौर सिनेमा में प्रीमियर था, तो हम सब लोग बैठे थे, तो एलीट एलीट क्लास वहाँ फैमिलीज़ थी। तो जब फिल्म ख़त्म हुई, निकल रहे थे हम, तो एक आवाज़ मेरे कानों में पड़ी कि हाय अल्लाह, मुस्तफ़ा कुरैशी कितना ज़लील आदमी है।
<laughs>
अब मैंने मैंने उसकी तरफ देखा, मैंने मुस, मैं मुस्कुराया, मैंने कहा हाँ
ये आपके कैरेक्टर की जीत थी मेरे हिसाब से, ये आपके कैरेक्टर की जीत थी।
हाँ, जब आप विलेन को अप्रिशिएट करते हैं तो वो उसके परफॉर्मेंस की अप्रिसिएशन होती है।
वो परफॉर्मेंस की जीत होती है। अच्छा फिर ऐसे जो कमेंट्स आपको मिलते थे उनको कैसे डील करते थे?
लेकिन मैंने उसे कहा, मैंने कहा बेटा नहीं बेटा तो तब तो मैं भी नौजवान था,
हम्म।
आप ने जो मुस्तफ़ा कुरैशी का नाम लिया है ना, वो ना कहती जो कैरेक्टर का नाम है सलीम, वो कहती कि सलीम कितना जलील था।
हाँ। <laughs> बिल्कुल ऐसे ही है। सही। तो सर ये तो वही वाली बात होगी ना कि वो आपके आपने नेगेटिव रोल में एक्टिंग इतनी अच्छी की कि लोग रियल मुस्तफ़ा कुरैशी को वही अ, समझ रहे हैं कि वो रियल में भी ऐसा ही है।
हाँ, और वैसे भी देखें जी, कहानियाँ जो होती हैं, फिल्में जो होती हैं, इवन हॉलीवुड की, बॉलीवुड की, वो उसमें निगेटिव को बहुत पावरफुल दिखाते हैं।
हम्म।
जितना निगेटिव पॉजिटिव होगा उतना ही हीरो उजागर होगा।
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि वो ज़ाहिर-सी बात है फिर एक मुकाबला भी तो होता है। तो मैं वही इस, इसी तरफ आ रही थी कि आपकी मशहूर ज़माना फ़िल्म एक अरसे तक लगी भी रही, मौला जट, उसके अंदर जो है वो मौला जट तो हीरो का नाम था, लेकिन कैरेक्टर जो था वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नूरी नथ का रहा उसके अंदर, वो आपका था।
हाँ जी हाँ, उसमें भी वो विलेन नहीं है, वो एक अलग थलग कैरेक्टर है, खुददार है, गैरतमंद है, बहादुर है। पंजाबी में वो जड़ा ਲੱਭਦਾ ਫਿਰਦਾ है कि कोई ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਲਹੂ ਕੱਢੇ, उसको फट लगता है, ज़ख्म लगता है तो खुश होता है।
हाँ हाँ। खुश होता है कि कोई है जो मुझे मार सकता है,
अगर अगर ख़ुद शेर है तो वो सवा शेर को तलाश करता रहता है, फिर जब सवा शेर राही साहब टकरता है तो खुश होता है।
तो खुश होता है।
तो इस टाइप का कैरेक्टर है।
हम्म हम्म हम्म। तो सर उस वक्त की मौला जट और अब एक दोबारा से रिलीज़ हुई है नई मौला जट, तो क्योंकि जाहिर सी बात है आपका उसमें मेन कैरेक्टर था नूरी नथ का, तो आप क्या समझते हैं कि इस वाले नूरी नथ ने जो कि हमज़ा अली अब्बासी ने प्ले किया है, तो मैच कर सके वो उस?
नहीं, बहुत अच्छा किया है उन्होंने।
बल्कि सारी फिल्म में फवाद से भी ज़्यादा हमज़ा अब्बासी हावी है।
हम्म।
और वो हावी उसने बड़ा अच्छा परफॉर्म, और उसने जो परफॉर्म किया है ना, वो जो माहौल बनाया है बिलाल लाशारी ने, वो वो माहौल नहीं है जो हमारी फिल्म का था।
हम्म। हम्म।
ये चालीस करोड़ की फिल्म बनी है, उसमें बड़े और बड़ी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई है।
बिल्कुल।
तो ये बहुत अच्छा इन्होंने जो दाढ़ियाँ और कॉस्ट्यूम्स और जैसे उसकी हॉलीवुड की फिल्में रोमन एम्पायर्स की होती थी, अरेना थिएटर्स लगे हुए जहाँ फाइट वगैरह एक्शन, ज़बरदस्त एक्शन किया है।
एक्सपेरिमेंट। हम्म। हम्म। हम्म।
जो हॉलीवुड की टीम आई थी उन्होंने ही एक्शन करवाया है, तो बहुत ज़बरदस्त है।
हम्म।
और हमज़ा ने बहुत अच्छा किया है, फवाद ने भी, सारे आर्टिस्ट बहुत अच्छे हैं और साउंड सिस्टम ज़बरदस्त है।
हम्म। हम्म।
और हमज़ा ने तो सारे डायलॉग्स मेरे ही डायलॉग्स बोले हैं, तो लोग फिर उसने तो किया है उसने अपने माहौल के मुताबिक, मैंने अपने माहौल के मुताबिक लहजा एक बनाया था, तो लेकिन लोग लोग फिर मेरे परफॉर्मेंस को उसको देखकर मुझे याद करते हैं।
हाँ, बिल्कुल आपके हैं। सही। <laughs> बिल्कुल।
तो शुक्रिया उनका, बल्कि बिलाल लाशारी का और उस पूरी टीम का कि उन्होंने ये फिल्म बनाकर गोया हमारी उस फिल्म की टीम और बिलखुसूस सुल्तान राही और मुस्तफ़ा कुरैशी को ट्रिब्यूट्स पेश किए हैं।
बिल्कुल, और वो यादें जो है वो
और उस और बयालीस तिरतालीस साल की पुरानी फिल्म को मज़ीद ताज़ा कर दिया है।
सही। तो सर उस फिल्म का मशहूर है ज़माना डायलॉग जो कि मैंने बहुत ही, मुझे पता है बुरा मारा होगा स्टार्टिंग में, जो आपको
अब वो डायलॉग्स उसमें कई हैं। अब
सर जो मोस्ट हिट हुआ था
हिट तो वही हुआ था ना जो आपने, तो वो कई बार मैं कह चुका हूँ, कई बार मैं कह चुका हूँ।
तो बस वो हो जाए, वो उसी स्टाइल में, उसी स्टाइल में। नहीं सर, हमारे सामने एक बार, एक बार।
अब इस फिल्म में भी हमज़ा अब्बासी ने कहा है, तो अब अब उसी का है। अब अब उसी का।
नहीं नहीं सर, हमें हमें तो मुस्तफ़ा कुरैशी के मुंह से लाइव सुनना है।
अब अब मैंने तो देखें जी, ये डायलॉग जो था ना, जो आप पूछना चाह रही हैं, वो ये फिल्म बनी थी जब मार्शल लॉ दौर था, ज़ियाउल हक उसके हुक्मरान थे, जो डिक्टेटर था, ज़ालिम था, ज़बान बंदी थी, सहाफ़ियों को, शायरों को, अदीबों को जेलों में डाला जाता था, कोड़े मारे जाते थे, कोई आज़ादी नहीं थी, कोई बोल नहीं सकता था, अंदर ही अंदर घुटन थी।
हाँ, हाँ। हम्म। घुट रहे थे सर।
ऐसे माहौल में इस फिल्म में मैं, मेरा कैरेक्टर नूरी नत, जो कैद कैदी है, जेल में है, और जेलर जब सामने आता है और ऑफिस सरकारी ऑफिसर है, तो उसको जब कहता है ना कि ਨਵਾਂ ਆਇਆ ਸੋਹਣਿਆ तो लोगों के दिल की भड़ास निकलती है कि वो और क्लैप कर दी।
हम्म। क्या बात है। <laughs>
लोगों ने जब क्लैप कर दी तो आज तक क्लैप हो रही है।
सही। बिल्कुल।
और अगर आज हमज़ा भी वो ने भी ये कहा है ना तो क्लैप होती है।
और एक और भी है आपको जो लास्ट में मरते हुए भी भी था।
तो वरना वरना वो दो ही लफ्ज़ है ना, उसमें कौन सी मैंने तोप चला दी है।
हाँ, लेकिन सर वो बहुत डिफरेंट था।
लेकिन लेकिन लोग तो कहते हैं उसमें मेरा लहजे लहजे की बात भी थी जो उनको अच्छा लगा।
बिल्कुल।
और लेकिन मेरा तज्ज़िया ये भी है कि उस दौर के हवाले से ना, जो माशाअल्लाह का दौर था, उस हवाले से भी ये लोगों के दिल को ये लगा है।
हम्म। हम्म तभी तभी तो हिट हुआ क्योंकि वो ज़ाहिर सी बात है वो उस हिसाब से।
जी हाँ। अभी इन्होंने और एक सीन था वो नहीं रखा, लात काटने वाला,
जी। अच्छा वो इस फ़िल्म में नहीं है।
वो नहीं रखा उन्होंने, लेकिन वो हाईलाइट था वो भी, बल्कि एंड भी उसी पे हुआ था उस हमारी फिल्म का।
हम्म
तो उसमें भी जब वो लात काटता है तो आगे जाकर उसको कहता है कि अब ज़ाहिर वो ज़ाहिर लंगड़ा हो गया, उसको बैसाखी बैसाखी लेनी पड़ेगी।
हम्म।
तो कहता है कि ਜਦ ਤੇਰੀ ਵਿਸਾਖੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਵੱਜੇਗੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਠੱਕ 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 ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਨੂਰੀ ਨੱਤ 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 ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ ਸੋਹਣਿਆ।
क्या बात है।
ये मेरा लहजा था।
<laughs> ये ये जो आपके डायलॉग्स रहे हैं ना उस फ़िल्म के और अभी तक उसकी हम बाज़गश्त सुनाई दे रही है।
ये अब हमज़ा ने कोशिश की है, लेकिन बहरहाल वो उसने अपने अंदाज से बोला है और माशाल्लाह अच्छा बोला है, अच्छा बोला,
हम्म हम्म। हाँ उनका अपना अंदाज है। बस ना, नाकदीन जो है वो काफ़ी उनकी परफॉर्मेंस को क्योंकि वो उनका कैरेक्टर थोड़ा सा molajutt पे हावी नज़र आया इस जो अभी वाली काफ़ी हावी नज़र आया।
बहुत हावी है, बहुत। उस फिल्म में भी नूरी नत हावी था, इस फिल्म में भी नूरी नत हावी है।
हालाँकि इस फ़िल्म में भी हाँ कहीं कहीं हालाँकि स्टारडम जो है वो फवाद की है। स्टारडम फवाद की हमजा से थोड़ी ज़्यादा ही है।
फवाद को इन्होंने इन्होंने फवाद के कैरे
आपको नहीं लगता फवाद का molajutt के कैरेक्टर उन्होंने थोड़ा सा बाउंड कर दिया?
वहाँ उसको डाउन डाउन किया है कि नशा कर रहा है, सो रहा है, तो ये है वो है, वो ऐसा था नहीं।
हम्म।
बहरहाल ये बिलाल लाशारी की अपनी सोच है, माशाल्लाह अच्छा डायरेक्टर है बिलाल बिलाल लाशारी, बड़ी अच्छी सोच है उसकी, और वो उसकी सोच और उसकी जो है ना वो बैनुल अक़वामी मेयार के हवाले से है।
हाँ। हम्म हम्म। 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 सर वो तो उनकी फ़िल्म में भी नज़र आ रहा है। नो डाउट फ़िल्म जो है वो काफ़ी बहुत अरसे बाद एक अच्छी फ़िल्म देखने को मिली।
आ, और ये फिल्म एक अच्छी बड़ी फिल्म, और ये फिल्म बिलखुसूस पंजाबी फिल्मों का दरवाज़ा खोलेगी।
हम्म। बिल्कुल सर, क्योंकि मैं वही बात आपसे करने वाली थी कि जिस दौर में आप लोग की जोड़ी थी आपकी और सुल्तान राही साहब की, तो उसमें जो है वो आपने जैसे बताया कि 20-25 साल तक पंजाबी फिल्म्स ही रही हैं उसमें और वो दौर जो था वो हिट था।
जी हाँ, जी हाँ।
तो अब तो हम जो हमारी मतलब रीजनल लैंग्वेज अगर उसमें आ भी रही हैं तो बड़ा एक्सेप्टेंस नहीं है और एक्सेप्टेंस नहीं आ रही है इसमें भी।
मार्केटिंग की बात भी है, मार्केटिंग बड़ी ज़रूरी होती है। तब तो मार्केटिंग ऐसी होती नहीं थी जो आज हो रही है, और आज मार्केटिंग के लिए भी, पब्लिसिटी के लिए भी करोड़ रुपए लगते हैं।
सर अब तो सोशल मीडिया का दौर है ना अब तो। बिल्कुल सर, ऐसे ही लगते हैं और हमने देखा है molajutt के लिए बिल्कुल लगे हैं। अच्छा खैर मुझे ये बताएं मुस्तफ़ा साहब कि जब मुस्तफ़ा कुरैशी छोटे थे, जिस वक्त स्कूल में थे, तो क्या उस वक्त आपने सोचा था कि आप बड़े होकर जो आपने एक्टिंग ही करनी है या फिर हादसाती तौर पर आ गए थे इस फील्ड में?
नेवर, नेवर, कभी नहीं सोचा था।
नेवर एवर। क्या बात है।
मेरा मोटो फोर्स ज्वाइन करने का था, और फिल्में तो मैं गया नहीं, मुझे ले जाया गया ज़बरदस्ती।
ज़बरदस्ती।
क्या मतलब है, वो भी मैं कई बार कह चुका हूँ मीडिया पर, तो दोबारा मैं क्या कहूँ कि जब मैं स्टूडेंट भी था और रेडियो पर भी ड्रामे शामे करते थे, हैदराबाद रेडियो पे, तो लाहौर से फिल्म का यूनिट आया था आग का दरिया।
हम्म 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 हम्म
वो हैदराबाद से कोई पंद्रह बीस किलोमीटर पर गांव था, वहाँ उनकी लोकेशन थी, शूटिंग कर रहे थे। उस आग का दरिया में मोहम्मद अली, Shamim Ara, साकी वगैरह ये लोग थे।
हम्म
तो हम शूटिंग देखने गए थे। तो वहाँ डायरेक्टर्स के रज़ा मीर साहब थे, और जो कि टॉप के कैमरामैन थे। उस आज भी जितने कैमरामैन मैंने देखा, उनके शागिर्दों के शागिर्दों के शागिर्द भी टीवी में या फिल्मों में काम कर रहे हैं। तो हम वो मोहम्मद अली तो खैर हमारा साथी था, दोस्त था, रेडियो से वो भी गया था। तो हम Shamim Ara को देखने गया था, तो मिल मिला के देख के शूटिंग वापस आ गए। तो दूसरे दिन मुझे साकी साहब ने, जो हमारे बड़े भाइयों की तरह थे, ये अब्दुल करीम बलोच जीएम थे पीटीवी के, हमारे रेडियो के साथी थे मरहूम, तो उन्होंने फ़ोन किया कि यार आपको रज़ा मीर साहब ने अपनी ज़ाती फ़िल्म में लाखों में एक, जिनका उन्होंने पेपर वर्क किया हुआ था, कहानी तैयार थी, सारी कास्ट फाइनलाइज थी, एक कैरेक्टर की तलाश में थे, तो आपको सिलेक्ट कर लिया है।
हम्म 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 क्या बात है।
तो मैंने कहा जी नहीं, सवाल ही पैदा मैंने करना है।
और आप देखने गए थे Shamim Ara साहिबा को।
हाँ, तो मैंने कहा जी नहीं, मैंने नहीं करना भाई, मैंने फिल्म का सोचा ही है ही नहीं मुझे।
<laughs> सही।
तो मैंने बिल्कुल इनकार किया था।
तो ये एक्टिंग स्किल्स पहले से थी आपके अंदर?
वो नहीं, और ये कि सिक्सटी फाइव की वार हो चुकी थी, और उस वार में आ, जब हमने भी रेडियो के तमाम पाकिस्तान के रेडियो ने और आर्टिस्टों ने और बिलखुसूस मलिका तरन्नुम नूर जहाँ ने जो एक जोश, जज्बा और वलवला क्रिएट किया था अपने फ़न के ज़रिए, जहाँ हमारी बहादुर फ़ौजों ने वो जंग जीती थी, वहाँ हमने भी आवाज़ की जंग लड़े थे।
हम्म। हाँ, बड़ा कलीदी किरदार अदा किया था, बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म। एक पेट्रियाटिज्म जो होता है वो नज़र आ रहा था उसमें।
जी हाँ। तो वो उन्होंने कहा जी, मैंने कहा नहीं वो, लेकिन वो रज़ा मीर साहब जनाब कहने लगे जी नहीं ये लड़का नहीं करेगा मैं फिल्म ही नहीं बनाऊंगा।
ओह वाओ।
ये पुराने लोगों की देखिए ना ये होती है, बहुत इससे कहलवाया उससे कहलवाया, बहरहाल एक ऐसी बात हुई है वो उसको मैं
हम्म हम्म बिल आप मान गए।
कर्टिल करते हुए मैं मान गया। फिर मैं गया था वो दस दिन एक दस दिन एक शूटिंग करके वापस आ गया था।
हम्म वापस आपकी पेस्ट है।
इस तरह वो फिल्म फिर हिट हो गई, हिट हो गई तो फिर आ, फिर भी मैं लाहौर सेटल नहीं हुआ था,
फिर तो लाइन लग गई फिर उसके बाद। आना जाना करते थे मतलब।
आना जाना रहता था क्योंकि मेरी एजुकेशन जारी थी।
सही। एजुकेशन सिंध में थी बिल्कुल।
ग्रेजुएशन किया, एमए किया और रेडियो में फिर प्रोग्राम प्रोड्यूसर बन गया। तो ये वो सारा सिलसिला था, इस तरह ज़िंदगी गुजरी।
हम्म। सही। और बिल्कुल, और उसके बाद जो है वो एक जुमला मशहूर होता है हर आर्टिस्ट के लिए कि जी शोहरत की देवी जो है वो मेहरबान हो गई, और उसके बाद जो है वो मुस्तफ़ा साहब के लिए लाइन लग गई स्क्रिप्ट्स की। तो बिल्कुल जनाब, मज़ीद भी हम मुस्तफ़ा साहब से अभी आगे भी बात करते हैं, मज़ीद कुछ उनके एक्सपीरियंसेस जो है वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। यहाँ वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का, आपने कहीं नहीं जाना, देखते रहिए Voice of South Asia। हम यूँ गए और यूँ वापस आए। Welcome back जनाब, आप देख रहे हैं Voice of South Asia का टी टाइम, और टी टाइम में मैं हूं आपकी मेज़बान शैला महमूद, और मेरे साथ मौजूद हैं मुस्तफ़ा कुरैशी साहब, जिनसे हम अभी तक बात कर रहे थे। काफ़ी सारे एक्सपीरियंसेस उन्होंने अपने शेयर किए हैं। अब मज़ीद आपसे मैं ये जानना चाहूँगी सर कि एक अरसा रहा, हमने देखा गोल्डन एरा था लॉलीवुड का, पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का, फिर आप क्या समझते हैं कौन से ऐसे अवामिल थे कि वो फिर हमारी वो इंडस्ट्री जो है वो बहरान का शिकार हो गई उसके बाद से?
इसकी कई वजूहात हैं। एक तो ये है कि मार्शल दौर में, ज़ियाउल हक के दौर में बड़ी पाबंदियाँ और सख्तियाँ रही।
बिल्कुल, वो इफ़ेक्ट किया था फ़ुनून लतीफ़ा की हर चीज़ हर चीज़ को।
नंबर नंबर टू, उसी दौर में ज़िया साहब ने एक फ़िल्म, इंडियन फ़िल्म को इजाज़त दी थी, वो यहाँ चली थी, नूर जहाँ फ़िल्म का नाम था ग़ालिबन। खैर उसके बाद फिर इंडियन फ़िल्में भी इन्होंने खोल दी थी। अब ज़ाहिर है इंडिया बड़ा मुल्क है, बड़ी इंडस्ट्री है।
इंडस्ट्री भी बड़ी है ना सर वो तो।
तो उनकी फ़िल्में जब आती थी तो फिर हमारे जो सिनेमा ओनर्स थे वो भी इंडियन फ़िल्म को तरजीह देते थे।
हम्म।
पाकिस्तानी फ़िल्म अगर तैयार भी होती थी तो उनको वो टाइम नहीं देते थे, शो नहीं देते थे।
उसको सर स्क्रीन नहीं मिलती होगी।
अगर देते थे, अगर अगर देते भी थे तो दोपहर के बारह बजे का।
हम्म जो प्राइम टाइम होता है। या दोपहर को कौन देखने आएगा मूवी?
तो इस तरह काफ़ी नुकसान हुआ। नम नम
कमर्शलिज्म की नज़र हो गई मेरे ख्याल में।
नंबर थ्री कुछ हमारे ही ऐसे इंडस्ट्री में शामिल हो गए जिन्होंने गंदी फ़िल्में बनाई और बुरी फ़िल्में, गंदी फ़िल्में बनाई और जिससे फैमिलीज़ ने आना छोड़ दिया सिनेमाओं में।
हम्म हम्म। सिनेमा जाना छोड़ दिया सही।
तो फिर सिनेमाओं की प्रोडक्शन जो है वो बहुत कम होती गई, कम होती गई और जब कम होती गई तो जो वो सिनेमे पूरे मुल्क में जिनकी एक तारीख़ी और सकाफ़ती अहमियत और हैसियत थी वो टूटते गए, प्लाज़े बनते गए।
बिल्कुल। बिल्कुल सर बिल्कुल।
कोई डेढ़ दो हज़ार सिनेमे थे पाकिस्तान में, आज भी कोई चालीस पैंतालीस रह गए हैं।
हम्म।
अलबत्ता ये ज़रूर है कि आज कुछ बड़े शहरों में सिर्फ कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पिंडी, मुल्तान
हम्म हम्म।
सिनेप्लेक्सेस बने हैं, बड़े अच्छे बैनुल अक़वामी मेयार के बने हैं।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म। लेकिन सर बहुत महदूद है तादाद उनकी।
तो तो लेकिन उनके भी एक तो टिकट ज़्यादा है और और फिर इंग्लिश फ़िल्म अगर अच्छी बड़ी इंग्लिश फ़िल्म आती है, हिट फ़िल्म आती है तो पाकिस्तानी फ़िल्म को उतार देते हैं।
टिकट ज़्यादा। सर एक ये भी आंसर हो सकता है।
अभी एक वाक़या हुआ, हम मेरी एक फ़िल्म थी आखिरी, तेरे बाजरे दी राखी, तो वो लगाई तो सिनेमा उन्होंने उतार दी कि जी कोई इंग्लिश फ़िल्म थी वो लगा ली।
हम्म हम्म। हाँ।
तो कोई पॉलिसी नहीं है। ज़रूरत इस बात की है, हुकूमत को चाहिए कि इसकी एक पॉलिसी बनाए।
हम्म।
और देखिए, जहाँ कहा जाता है ना कि रियासत के चार सुतून होते हैं,
हम्म।
अपना पार्लियामान, जुडिशरी, इस्टेब्लिशमेंट और मीडिया।
अदलिया। मीडिया बिल्कुल।
मैं कहता हूँ पांचवा सुतून भी है, that is art and culture.
बिल्कुल सर वो बहुत इम्पोर्टेंट है हम उसको
Art art and कल्चर जिसमें फ़िल्म को ज़्यादा अहमियत है कि इसके ज़रिए आप अप, अपने मुल्क की का सॉफ्ट इमेज दुनिया को दिखाते हैं।
हम्म। बिल्कुल पूरी दुनिया को दिखा सकते हैं और सर मज़े की बात यह है कि हमारे यहाँ ही वो सबसे ज़्यादा निगलेक्ट हुआ हुआ है।
और हाँ वो उसको सिवाय एक दौर के शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर के, वो फनकारों की और इस आर्ट एंड कल्चर की बड़ी कदर किया करते थे।
हम्म।
उन्होंने ये आर्ट्स काउंसिल जो आज है उनकी बनाई हुई है, लोक विरसा और एकेडमी ऑफ लेटर्स और फिल्म इंडस्ट्री के फ़रोग़ के लिए उन्होंने इदारा बनाया था नेफडेक।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
National film development corporation, उसके तहत चंद फिल्में भी बनी और हर साल अवार्ड्स होते थे, कौमी अवार्ड।
हम्म। सर इंकरेजमेंट होती है ना यही।
और और उसमें अवार्ड के साथ पैसे भी देते थे, best director, best actor, best writer, ये तो हौसला अफजाई होती थी।
हम्म। हौसला अफजाई होती है बिल्कुल।
तो वो सारा ख़त्म हो गया है।
हम्म हम्म।
उसके बाद की आ, कुछ बेनज़ीर की हुकूमत में किया था, लेकिन उसकी हुकूमत भी फिर ख़त्म हो गई। उसके बाद फिर जो दूसरी हुकूमतें आई तो उन्होंने भी ऐलानात तो किए, लेकिन अमल नहीं हुआ, इम्प्लीमेंटेशन आज तक नहीं हुआ है।
लेकिन अमल दरामद नहीं उसमें था सर। और अभी तक जो है वो बका की जंग ही लड़ रही है इंडस्ट्री।
फिर हाँ, और और हाँ, और फिल्म तो फिल्म की एक तो पॉलिसी नहीं बनी है, और I don't know कि फिल्म इंडस्ट्री को इंडस्ट्री का दर्जा दिया है कि नहीं। कहते हैं कि दिया है, लेकिन कुछ नज़र नहीं आ रहा।
हम्म। सर वो वर्बली दिया है ना हमने।
हाँ, कोई नज़र नहीं आता।
<laughs> वो प्रैक्टिकली तो अभी तक तो नहीं नज़र आ रहा। लेकिन आप क्या देख रहे हैं कि आगे कुछ अच्छा होने जा रहा है? जैसे कि अभी एक बड़ा अच्छा एक्सपेरिमेंट molajutt की नज़र में हमें नज़र आ रहा था,
पहले मुल्क का निज़ाम जो है और सियासतें जो हैं ये तो सेटल्ड हो, यही अभी सेटल्ड नहीं है कि तो सारी एक एक अबहाम है, पूरी कौम, एक पूरी कौम में अबहाम है, कोई सर्टिनिटी नहीं है, सर्टिनिटी नहीं है, यकीन जो यकीनी सूरत जो होती है वो नज़र नहीं आ रही, जिसकी वजह से हमारी इकनॉमी और हमारे मुल्क के हालात भी अली अलमिया है कि अब ये सही नहीं है, दिगरगुम है।
एक अफरा तफरी सी ट्रैक ट्रैक पे नहीं है हम लोग, हम हम्म। तो मेरे ख्याल में जब तक फ़नून दिफा हमारे आर्ट एंड कल्चर सही, लेकिन हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक जो है वो एहसान करे हमारे मुल्क के ऊपर और हमारी इंडस्ट्रीज़ के ऊपर भी।
ज़बरदस्त मुल्क है, बेहतरीन मुल्क है हमारा दुनिया में, जोग्राफ़ी के लिहाज से भी और हर लिहाज से, मौसमों के लिहाज से, समंदर, दरिया, रेगिस्तान, क्या क्या कुछ नहीं है।
सब है, कमी कोई नहीं है हमारे यहाँ।
ऐसे टेस्ट वाले, ज़ौक़ वाले फ्रूट है हमारे पास है। एग्रीकल्चर मुल्क था, लेकिन एग्रीकल्चर ही में हम पीछे रह गए, जो बाहर से हमें गंदम और चावल मंगाने पड़ते हैं।
बिल्कुल। हम्म अल्लाह आगे भी पाकिस्तान जो है वो ऐसे ही कायम दायम रहे, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम सब हैं, फिल्म इंडस्ट्री है, आर्ट एंड कल्चर है। तो मुस्तफ़ा साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके। अगले एपिसोड में ऐसी ही किसी ज़बरदस्ती जो हमारी फिल्म इंडस्ट्री या शोबिज़ इंडस्ट्री की शख्सियत जिनसे हम आपकी मुलाकात करवाते हैं, ज़रूर करवाएंगे अगले एपिसोड में भी। और आपने अपना फीडबैक हमें ज़रूर देना है कि आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा। तब तक के लिए मुझे शैला महमूद को दीजिए इजाज़त और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। देखते रहिए Voice of South Asia.